Hello everyone, Biochem fact channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज इस वीडियो लेक्चर में class tenth reproduction in organism का VEGETATIVE REPRODUCTION के बारे में बात करेंगे। ठीक है, क्या बात करेंगे? VEGETATIVE REPRODUCTION. आइए देखते हैं, हेडिंग लगाना, VEGETATIVE REPRODUCTION, VEGETATIVE REPRODUCTION. ठीक है, क्लास टेंथ का जो बोर्ड है बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ रहा है, तो आप लोग थोड़ा सा सीरियसली होकर पढ़ाई करो, ठीक है ना। सराउंडिंग के जो, अ, फैक्टर हैं जो आपको परेशान करते हैं पढ़ाई में, वो सारी चीज़ें क्या धीरे धीरे छोड़ने की कोशिश करिए, धीरे धीरे क्या छोड़ ही दीजिए, क्योंकि आपके पास ज़्यादा समय बचा नहीं है। ठीक है, आप थोड़ा सा मेहनत कर लीजिए, फिर बाद में एग्जाम, एग्जाम के बाद थोड़ा सा चिल मारना, ठीक है। तो हेडिंग हमारा हो जाएगा क्या, VEGETATIVE REPRODUCTION. ठीक है, तो क्या होता है VEGETATIVE REPRODUCTION बताइए ज़रा, कुछ जानते हो आप लोग? ठीक है, मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनना। देखिए, जो प्लांट्स बॉडी होते हैं, प्लांट्स बॉडी, उनमें दो तरह के पार्ट्स मिलते हैं हमें, एक VEGETATIVE पार्ट, एक रिप्रोडक्टिव पार्ट। दो तरह के, कौन कौन से? वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव। ठीक है, जैसे रूट, स्टेम, लीफ जो होते हैं ना, प्लांट्स में VEGETATIVE पार्ट होते हैं। रूट, स्टेम एंड लीफ जो क्या होते हैं प्लांट्स में VEGETATIVE पार्ट, और जो फ्लावर होता है वो क्या होता है, रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से देखना। प्लांट्स बॉडी में दो तरह के पार्ट्स मिलते हैं, प्लांट्स में दो तरह के पार्ट मिलेंगे, टू पार्ट्स। पहला कौन सा है भाई? पहला है VEGETATIVE, VEGETATIVE पार्ट, ठीक है। दूसरा कौन सा है? रिप्रोडक्टिव पार्ट। क्या है? रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है ना। क्वेश्चन आता है, हर साल आता है, इसे क्वेश्चन बनने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इसको ध्यान से सुनिए, इंपॉर्टेंट है। मैं ऐसा समझाऊँगा कि जो नॉन साइंस के आदमी भी होंगे, मतलब जो पहली बार पढ़ रहा है उसको भी समझ में आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस देखिए सुनिए ध्यान से, ठीक है। अगर नोट्स बनाना है, आपके पास नोट्स नहीं है तो नोट्स बना सकते हैं, ठीक है, ध्यान सुनिए। देखिए, तो मैंने बताया कि प्लांट्स में दो तरह के पार्ट्स होते हैं, एक VEGETATIVE पार्ट होते हैं, एक रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, ठीक है ना। जब प्लांट्स में रूट, स्टेम, लीफ की बात करते हैं तो प्लांट्स में कौन सा पार्ट होता है? VEGETATIVE पार्ट होता है। एग्जाम्पल VEGETATIVE पार्ट में क्या हो जाएगा? रूट का स्टेम हो जाएगा, ठीक है ना, और लीव्स हो जाएगा। ये सारी चीज़ें क्या है? रूट, स्टेम, लीफ क्या है? प्लांट्स का VEGETATIVE पार्ट है। क्या है? VEGETATIVE पार्ट, ठीक है। अब देखो, जो रिप्रोडक्टिव पार्ट क्या है भाई? फ्लावर्स, सिर्फ फ्लावर्स क्या होते हैं प्लांट बॉडी में? रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, ठीक है। तो हम हम, अ, VEGETATIVE REPRODUCTION कब बोलते हैं? कब बोलते हैं VEGETATIVE REPRODUCTION? जब प्लांट बॉडी में रूट से, स्टेम से, लीफ से रिप्रोडक्शन होने लगता है। जब किसी प्लांट बॉडी में, जब किसी प्लांट बॉडी में रूट से, स्टेम से, लीफ से रिप्रोडक्शन होता है तो उसी को बोलते हैं VEGETATIVE REPRODUCTION। अब प्लांट का VEGETATIVE, VEGETATIVE पार्ट कौन सा है? कौन सा है? रूट है, स्टेम है, लीफ से। मतलब रूट से, स्टेम से, लीफ से रिप्रोडक्शन होगा तो क्या होगा? VEGETATIVE REPRODUCTION होगा। क्या होगा? VEGETATIVE REPRODUCTION होगा।
ठीक है, बात सुना, समझ में आया कि नहीं? अब देखो, जैसे आपने पोटैटो का नाम सुना है, पोटैटो का, तो मैं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बताइए पोटैटो क्या होता है? स्टेम होता है या रूट होता है, जड़ होता है या तना होता है? तो आप कहोगे जड़ होता है, रूट होता है, अंदर ग्राउंड होते हैं तो रूट होता है। मैं बोलूँगा नहीं, पोटैटो स्टेम होता है। अच्छा ऐसे कैसे बोल रहे हैं आप, वो तो अंडरग्राउंड होगा तो रूट तो होगा ना। नहीं बेटा, ऐसा नहीं है। इससे क्या होता है ना कि जब भी आप शुगर केन को देखोगे तो उसमें नोड मिलते हैं, गांठ मिलते हैं ऐसे, उस गांठ को बोलते हैं नोड, ठीक है ना। पोटैटो को ध्यान से अगर देखोगे आप, पोटैटो को ध्यान से देखोगे तो उसमें क्या मिलेंगे आपको, नोड देखने को मिलेंगे। नहीं दिखता सर, पोटैटो को लीजिए और थोड़ा सा डिप्रेशन दिखता है, और पोटैटो जब लोगे ना तो थोड़ा सा गड्ढा दिखेगा, वही नोड है पोटैटो का। पोटैटो क्या है, स्टेम है, रूट नहीं है, स्टेम है पोटैटो, ठीक है, ठीक है। तो क्या होता है ना, मान लीजिए जब पोटैटो को रिप्रोडक्शन करने होते हैं प्लांट, जब, जब कोई फार्मर होता है तो जब पोटैटो की फार्मिंग करती है, करता है या करती है, ठीक है ना, तो ऐसे मान लीजिए पोटैटो ले लिया मैंने, पोटैटो ध्यान से देखो तो ऐसे थोड़ा सा डिप्रेशन मिलेगा आपको। आज ही देख लेना पोटैटो, अभी जाओ अभी लेकर आओ, अभी लेकर आओ पोटैटो, देखो ध्यान से लेकर आओ, अभी देखो, ठीक है ना, अभी देखो। अभी क्या होता है ना कि जब भी हम पोटैटो कुछ दिन तक घर में रख देते हैं तो ऐसे बर्ड देखने मिलते हैं, ऐसे ऐसे बर्ड मिलेगा आपको, ठीक है। तीन चार दिन एक हफ्ता रख दोगे आप पोटैटो तो क्या होगा, ऐसे बर्ड देखने को, इसको बोलते हैं एक्सिलरी बर्ड या फिर आई बोलते हैं ना। जब भी फार्मर खेती करता है पोटैटो का, हम्म, तो क्या करता है, इसको पीसेस में कट करता है, ठीक है, पीसेस में कट करता है और एक ध्यान में रखता है, कट करने के टाइम ध्यान में रखता है कि हर पीस में क्या होना चाहिए, ये एक्सिलरी बर्ड होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये एक्सिलरी बर्ड होने चाहिए, ठीक है ना। जब भी फार्मर पोटैटो को पीसेस में ब्रेक डाउन करेगा, कट करेगा, काटेगा, तो क्या होगा, ये दिमाग में, अपने दिमाग में रखेगा, ध्यान में रखेगा क्या कि हर एक पार्ट में ये रहना चाहिए, तभी जब उसमें सॉइल में डालेंगे ना तो क्या होगा, एक नया प्लांट निकलेगा पोटैटो का, ठीक है। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो क्या हो गया, स्टेम से रिप्रोडक्शन हो गया, किसी हो गया स्टेम से रिप्रोडक्शन। से रोज़ में देखोगे, रोज़ देखते हो ना कि रोज़ का प्लांट होता है, तोड़ के लगा देते हैं, ऐसे निकल आता है, वो भी क्या हो गया, vegetative reproduction due to stem, ठीक है। लीव्स में देखते हैं, लीव्स, इसे एक लीफ आप लोगों ने नाम सुना होगा, ब्रायोफिलम का लीफ, कितने किसने सुना है बताओ, किसने सुना है ब्रायोफिलम का लीफ? कमेंट सेक्शन में बताओ, जो जिस जो सुना है वो बताओ मुझे, लिख के बताओ, ठीक है। क्या है ब्रायोफिलम, ब्रायोफिलम ठीक है, एक मिनट सुनिए, ब्रायोफिलम के बारे में एक मिनट सुनिए, देखिए क्या होता है। ब्रायोफिलम का लीफ जो होता है ना, ब्रायोफिलम का लीफ, ठीक है, अगर वो किसी तरह से सॉइल के कांटेक्ट में आ जाए तो क्या होता है, सॉइल के कांटेक्ट में आने का मतलब क्या है, उसमें मॉइस्चर मिलने लगेगा, मिनरल्स, वाटर, न्यूट्रिशन मिलने लगेगा, ठीक है ना। और जब न्यूट्रिशन मिल जाता है ब्रायोफिलम के लीफ को तो क्या होता है, रूट निकल आते हैं। क्या आते हैं, रूट निकल आते हैं, लीफ के मार्जिन से रूट निकल आते हैं, ठीक है ना। तो उसी से क्या होता है, नए प्लांट का डेवलपमेंट हो जाता है। मैंने क्या बोला कि जब भी ब्रायोफिलम के लीफ को मौका मिलेगा सॉइल से अटैच होने के लिए, जब सॉइल से अटैच हो जाता है ना, तो जिस पॉइंट से अटैच होता है वहाँ से उसको न्यूट्रिशन मिलने लगते हैं, वाटर मिलने लगते हैं, मॉइस्चर मिलने लगते हैं, मिनरल्स मिलने लगते हैं, ठीक है। तो वहीं से क्या होता है, रूट निकल आता है, एक नए प्लांट का डेवलपमेंट हो जाता है ब्रायोलीफ, ब्रायोफिलम के लीफ का, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो पूछेगा, बताइए लीफ में, लीफ में जो VEGETATIVE REPRODUCTION होता है वो किस, एग्जाम्पल बताइए, बताइए एग्जाम्पल क्या है, उसका नाम क्या है, बताओगे ब्रायोफिलम, क्या बताओगे ब्रायोफिलम। जैसे मान लीजिए ब्रायोफिलम का लीफ है, ऐसे बड़ा सा मान लीजिए ब्रायोफिलम का लीफ है, ठीक है। तो उसके मार्जिन में ऐसे मान लीजिए ये ब्रायोफिलम का लीफ सॉइल के कांटेक्ट में है, हम्म, सॉइल के कांटेक्ट में है, तो जहाँ से कांटेक्ट में रहेगा ना वो उसको मॉइस्चर मिलेगा, तो वहाँ, वहाँ क्या होगा, ऐसे बड निकल आते हैं, ठीक है ना। बाद में ऐसे निकलेगा, फिर यही रूट में कन्वर्ट हो जाता है। क्या होता है, रूट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो नया प्लांट बना लेता है। इसका लीफ है ब्रायोफिलम का, आपको याद रखना है सारी बातें, एग्जाम में आता है सब, ठीक है ना, याद रखोगे कि नहीं? हाँ याद रखना है। ये ब्रायोफिलम हो गया, ठीक है। अब हम बात करेंगे, दो टर्म दिया है, क्या किया है ना आपके सिलेबस में, टेंथ के सिलेबस में क्या किया है, लेयरिंग और ग्राफ्टिंग लिख के छोड़ दिया है। अब तुम समझते रहो, लेयरिंग ग्राफ्टिंग लिख के छोड़ दिया, अब तुम समझते रहो लेयरिंग ग्राफ्टिंग होता क्या है, पता ही नहीं चलता बच्चों को लेयरिंग ग्राफ्टिंग क्या होता है, ठीक है। तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान देना। इसको, अ, मैं इरेज करूँगा, इसको लिखना है तो लिखिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं इसको इरेज करूँगा, ठीक है, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। तो हमें अब हेडिंग लगा क्या लगाना है भाई बताओ ज़रा, हमें लगाना है लेयरिंग, क्या लगाना है, लेयरिंग, ठीक है। लेयरिंग देखेंगे फिर ग्राफ्टिंग देखेंगे। कलम लगाना सुना होगा आप लोगों ने, कलम लगाया जाता है, दो प्लांट को एक में, दो प्लांट को एक ही में जोड़ा जाता है, दो अलग अलग प्लांट, प्लांट होते हैं, काट के जोड़ देते हैं, उसी को बोलते हैं कलम लगाना, उसी को बोलते हैं ग्राफ्टिंग। क्या बोलते हैं, ग्राफ्टिंग, ठीक है। तो हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा लेयरिंग, ठीक है, लेयरिंग। ध्यान से सुना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मतलब थोड़ा सा understanding level, tricky level, technical level है, तो थोड़ा सा अच्छा लगता है पढ़ने में। अगर स्टूडेंट आपको थोड़ा सा साइंस में एंजॉयमेंट होती है, अच्छा लगता है पढ़ने में, तो लेयरिंग क्या होगा, आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट डेवलप करेगा। थोड़ा सा छेड़छाड़ है ना, मतलब ऐसी चीज़ें तो अच्छी लगती ही हैं हमें। देखिए क्या करना होता है ना, जैसे मान लीजिए <coughs> दो तरह के होते हैं लेयरिंग, माउंट, माउंट लेयरिंग होता है, एक एयर लेयरिंग होता है।
ठीक है? तो माउंड लेयरिंग में क्या करते हैं कि जब कोई छोटा प्लांट होता है, ठीक है, छोटे से प्लांट होते हैं, तो उसको क्या करते हैं, जो सबसे लोअर पार्ट होता है उसको सॉइल में कांटेक्ट करा देते हैं, ऐसे बेंड करा के सॉइल में कांटेक्ट करा देंगे, तो वो सॉइल से कांटेक्ट होने से क्या होता है, उसको न्यूट्रिशन मिलने लगेगा। हम्म, न्यूट्रिशन मिलने से क्या होता है, उस कांटेक्ट पार्ट के सॉइल से वहाँ से रूट निकल आते हैं, ठीक है, और रूट निकल आते हैं तो नया प्लांट का डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस हम जो माउंड लेयरिंग है किसमें कर सकते हैं, छोटे प्लांट में कर सकते हैं, जिसको प्लांट को बेंड करा सकें और जो सॉइल के कॉन्टेक्ट में लोअर वाला ब्रांच हो। एक होता है एयर लेयरिंग, जो बड़े प्लांट हो, जैसे मैंगो का प्लांट हो गया, बड़े प्लांट, ठीक है। तो उसमें क्या करते हैं ना कि अब बड़े प्लांट को तो ब्रांचेज को है तो बेंड तो करा नहीं सकते, किसमें दम है कि ब्रांचेज को बेंड करा के सॉइल में कॉन्टेक्ट में ला दे, नहीं, ये तो बेकार ही हो जाएगा, तो हम इसे नहीं कर सकते। तो क्या करते हैं ना कि ब्रांचेज को, मान लीजिए कोई ब्रांचेज है मैंगो का, तो उसको हम थोड़ा सा सुपरफिशियल बाहर से कट करते हैं ताकि इनर टिश्यू दिखने लगे, ठीक है। इसमें क्या करते हैं फिर <coughs> मैं बताता हूँ, देखो दो तरह के हम लेयरिंग है, एक माउंड लेयरिंग, माउंड लेयरिंग, ठीक है ना, एक होता है एयर लेयरिंग, एयर लेयरिंग, ठीक है। देखिए माउंड लेयरिंग में क्या होता है, ध्यान से देखना, ध्यान से। कोई प्लांट है, छोटा सा प्लांट है ना, ज़्यादा बड़ा प्लांट नहीं है, छोटा सा प्लांट है, ऐसे लीफ निकले हुए हैं सारे। अब जैसे इससे हमें सबसे लोअर वाले ब्रांच से मतलब है, मान लीजिए लो सबसे लोअर वाला ब्रांच है, ये अर्थ है, ठीक है ना। तो ये लोअर वाले ब्रांच को मैंने क्या किया, ये इसको मैंने, ये लोअर वाले ब्रांच को मैंने क्या किया, ऐसे बेंड करा के इसको सॉइल में कॉन्टेक्ट में ला दिया, सॉइल में कॉन्टेक्ट में ला दिया, सॉइल के कॉन्टेक्ट में। इस पार्ट को मैंने क्या किया, सॉइल के कॉन्टेक्ट में ला दिया। दिख रहा है कि नहीं आपको? आपको दिख रहा है? हाँ दिख तो रहा है, ठीक है ना। इस पार्ट को मैंने क्या किया, सॉइल के कॉन्टेक्ट में ला दिया, ठीक है। अब क्या हुआ, ये सॉइल के कॉन्टेक्ट में आने से क्या होता है, इसको न्यूट्रिशन मिल जाएगा, वाटर मिल जाएगा, मॉइस्चर मिल जाएगा, मिनरल्स मिल जाएगा, तो क्या होगा, ये रूट में डेवलपमेंट हो जाएगी, ठीक है ना। अब बाद में क्या करेंगे, इसको काट के हटा देंगे, एक नया प्लांट बन जाएगा। ये होता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, टेक्निकल टर्म है ना, थोड़ा सा छेड़छाड़ है प्लांट बॉडी में, इसीलिए अच्छा लगता है, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगता है मुझे बताना। हम्म, ऐसे हो गया, ठीक है, एक नया प्लांट बन गया। ठीक है ना, तो एक नया प्लांट बन गया। तो इसमें एक बाउंड्री है कि सिर्फ छोटे प्लांट में ही कर सकते हैं, क्योंकि प्लांट ऐसा लाएगा जो बेंड करोगा, बेंड कर पाएंगे वही प्लांट होगा पाएगा ना, छोटे प्लांट होंगे जैसे जस्मीन का प्लांट है, सब कर सकते हैं, लीची के प्लांट इसमें कर सकते हैं, बड़े प्लांट नहीं होंगे। तो बड़े प्लांट के लिए एयर हो रहा, ठीक है, जैसे मैं बड़ा कोई बड़ा प्लांट है, मोटे मोटे ब्रांचेज इसके होंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसकी ब्रांचेज को हम सॉइल कॉन्टेक्ट में नहीं ला सकते, क्योंकि ब्रांच बहुत मोटा सा है, क्या है ना, बहुत ब्रांच मोटा सा है तो इसको हम क्या कर सकते हैं, ऐसे कैसे झुकाओगे भाई, नहीं झुके, ये तो अब मानो ज़्यादा फोर्स लगाओगे तो टूट जाएगा ना बेचारा। तो हम क्या कर सकते हैं ना, ऐसे सुपरफिशियल इसको टिश्यू को काट देते हैं बाहर से, बाहर से ऐसे काट देते हैं, ऐसे राउंड गोल में, हम्म, पूरा नहीं काटते हैं, बस थोड़ा सा ऐसे बाहर से काट लेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ से ऊपर वाले ब्रांच से ऊपर जो उसके ऊपर वाला ब्रांच होगा उसमें एक घड़ा लटका देंगे, घड़ा, ठीक है। अब क्या करें, इस पार्ट को हम ध्यान देंगे, बहुत अच्छा से ध्यान देंगे जितना भी हम काटे हैं। तो यहाँ से क्या करते हैं, रस्सी बांध के एक इसको कांटेक्ट में लाते हैं, ठीक है ना, रस्सी। अभी घड़ा में रहता है पानी, क्या रहता है, पानी, और ये यहाँ पे रहता है पोर, ठीक है ना। इस पोर से क्या होता है, हमेशा यहाँ पे मॉइस्चर बना रहता है। इस पोर से रस्सी है, रस्सी हमेशा गीला रहेगा, वो पानी इसको सप्लाई करता रहेगा, गीला हमेशा गीला रहेगा, ठीक है ना। फिर इसको क्या करते हैं, कॉटन से बाइंड अप कर देते हैं, ठीक है। अब कुछ देर बाद क्या होता है, इस पार्ट से थोड़ा थोड़ा ये मेडिकली एक्टिव, मतलब डिवाइड करने लगता है, ठीक है ना। डिवाइडिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है, मेरिस्टेमेटिकली एक्टिव हो जाता है, मतलब डिवाइडिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है, थोड़ा सा इसमें रूट निकल आते हैं, ठीक है ना। इसी पार्ट को काट के क्या करते हैं, हम सॉइल में लगा देते हैं और एक नया प्लांट बन जाता है। <laughs> नहीं समझ में आया, देखो क्या किया मैंने, अब ब्रांचेज है, ठीक है, ब्रांचेज के मैंने क्या किया, ऐसे सुपरफिशियल थोड़ा सा काट दिया, ठीक है, टिश्यू साइड थोड़ा दिखने लगे। अब मैंने ऊपर से घड़ा लटका के रस्सी से पानी मॉइस्चर बनाए रखा। मॉइस्चर बनाने से क्या होता है, थोड़ा सा एक्टिविटी बढ़ जाती है, न्यूट्रिशन मिलेगा तो उसका क्या होगा, उसमें रूट निकलेगा और इसको पार्ट को हम क्या करेंगे, इस काट काट के निकाल देंगे, फिर इसमें सॉइल में लगा देंगे, नया प्लांट का डेवलपमेंट हो जाएगा। ये बड़े प्लांट्स के लिए होता है, ठीक है। एयर लेयरिंग, तो आपने समझा दो बातें, क्या, माउंड लेयरिंग और एयर लेयरिंग, ठीक है, दो बातें आप लोगों ने समझ लिया। तो हम पढ़ लेते हैं इसके बाद ग्राफ्टिंग, जल्दी से पढ़ लेते हैं। क्या पढ़ते हैं, ग्राफ्टिंग पढ़ते हैं, ठीक है ना। मैं इसको इरेज करूंगा, इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, लिखिए, मैं इरेज करूंगा, ठीक है। तो ये छोटे प्लांट जैसे इसमें हो सकता है, <laughs> जैसे लीची में हो सकता है, हम्म, जैस्मीन में हो सकता है, ये सारे प्लांट इसके एग्जाम्पल हैं। मैं इसको इरेज करूंगा, ठीक है। अब देखिए हमें पढ़ना है ग्राफ्टिंग। इससे क्या होता है ना कि दो प्लांट को आपस में जोड़ते हैं। जैसे मान लीजिए <coughs> दो प्लांट है तो आपस में जोड़ देते हैं ऐसे, ठीक है। इसका स्टेम काट दिए, इसका स्टेम काट दिए, दोनों को आपस में जोड़ के ऐसे बाइंड अप कर दिए, इसको बोलते हैं ग्राफ्टिंग, ठीक है। इससे क्या हुआ था कि टोमेटो और पोटैटो, आलू और टमाटर का प्लांट दोनों में जोड़ के टोमेटो पोटैटो प्लस पोमैटो बनाए थे, दोनों को जोड़ के कलम लगाना, ग्राफ्टिंग, ठीक है। Tomato plus potato equal to pomato, ठीक है, दोनों को एक में जोड़ दिए, कलम लगा दिए, ग्राफ्टिंग कर दिए, ठीक है। मतलब एक ऐसा प्लांट जिसमें आलू भी होगा और टमाटर भी होगा, एक ऐसा प्लांट जिसमें आलू भी और टमाटर भी, tomato plus potato equal to pomato, ठीक है। अब देखिए क्या है, क्या हमारा ग्राफ्टिंग।
ठीक है, ग्राफ्टिंग। जैसे मैंने क्या किया, एक लोअर वाला प्लांट लिया जिसका रूट रहेगा ऐसे, ठीक है, मैंने ऐसे ऑब्लिकली काट लिया, ठीक है। एक दूसरा वाला पार्ट प्लांट, उसको भी क्या किया मैंने ऑब्लिकली काट के ऐसे जोड़ दिया, दोनों को ऐसे रस्सी से बाँध दिया, फिर टेप लगा दिया, ठीक है। तो इसको ये ऐसे दिख रहा है हमें, इसका ऐसे और इसका ऐसे ऐसे दिख रहा है, ठीक है। तो जो नीचे होता है उसको बोलते हैं स्टॉक। क्या बोलते हैं? स्टॉक। मतलब जो प्लांट बॉडी का बेस बनाता है, जो नीचे होता है उसको बोलते हैं स्टॉक। इसे पूछा जाता है यार, डायग्राम बनाओगे तो इंपॉर्टेंट होगा ना, अच्छा नंबर मिलेगा आपको, ठीक है। स्टॉक होता है, ये क्या होता है? ये स्टॉक होगा, सियन होगा। क्या होगा? सियन। जो प्लांट का बेस बनाएगा रूट की तरफ होगा, नीचे होगा, उसको स्टॉक बोलेंगे। हम्म, ऐसे अब मान लीजिए पोमैटो का एग्जांपल लेंगे, पोमैटो, पोमैटो क्या होता है भाई? टोमेटो, टोमेटो प्लस पोटैटो, ये होता है, ठीक है। इसमें पूछेंगे बताओ टोमेटो और पोटैटो में कौन सियोन है कौन स्टॉक है, ठीक है। तो हम बोलेंगे जो स्टॉक होगा वो क्या होगा? पोटैटो होगा, आलू होगा, ठीक है। जो सियोन होगा वो क्या होगा? टोमेटो होगा, टमाटर होगा, ठीक है। ये कलम लगाना होता है, ठीक है। आपको बात समझ में आई, ठीक है ना। इसके बाद हमें क्या पढ़ना है? टिश्यू कल्चर पढ़ना है। हम्म, इस टिश्यू कल्चर भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, मुझे तो अच्छा लगता है, ठीक है ना। तो उसको थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है। इतना ही पढ़िए, रिवीजन करिए, नोट्स बनाइए, और इससे ज़्यादा अगर पढ़ रहे हैं तो आपको टाइम का बर्बाद कर रहे हैं। इससे ज़्यादा आपके सिलेबस में आने के चांसेस बहुत कम रहते हैं, ठीक है। तो इतना ही पढ़िए, एक बाउंड्री रखिए ना कि मुझे इतना पढ़ना है फिर निकल जाना है। ये नहीं कि बस अच्छा लगा तो पढ़ते ही जा रहे हैं, नहीं, और ये भी तो पढ़नी है, ठीक है। Thank you, all the best.